बच्चों, आज हम महाकवि भारवि विरचित किरातार्जुनीयम् महाकाव्य के आठवें व नौवें श्लोक को पढ़ेंगे। आठवें श्लोक में बताया गया है कि दुर्योधन किस प्रकार से युधिष्ठिर को जीतने के लिए अपने निर्मल यश का विस्तार कर रहा है और बताया गया है कि दुर्जनों के साथ मित्रता से तो सज्जनों के साथ बैर भी लाभदायक होता है। श्लोक देखते हैं। तथापि जीव्य स भवत जिगीषया तनोति शुभ्रम गुण संपदा यशः समुन्नयन भूतिम अनार्य संगमाद वरम विरोधो अपि समम महात्मभि। शब्दार्थ देखते हैं। तथापि अर्थात तो भी, जी कुटिल, स अर्थात वह, यहाँ पर स दुर्योधन के लिए आया है। भवत जिगीषया, भवत अर्थात आपको और जिगीषया अर्थात जीतने की इच्छा से, तनोति अर्थात फैला रहा है, शुभ्रम अर्थात स्वच्छ, गुण संपदा गुणों की संपत्ति को, यश है अर्थात कीर्ति, समुन्नयन अर्थात बढ़ाने वाले, भूतिम ऐश्वर्य को बढ़ाने वाले, अनार्य संगमात दुर्जनों की संगति से, वरम विरोधो अपि विरोध भी श्रेष्ठ होता है, समम महात्मा भी सज्जनों के साथ जो संगति होती है, सज्जनों के साथ विरोध के बजाय जो दुर्जनों के साथ, दुर्जनों की संगति के बजाय सज्जनों के साथ विरोध भी श्रेष्ठ होता है। अब इसको हम अन्वय से पढ़ेंगे। तथापि, तथापि अर्थात तो भी, आशंकित होता हुआ भी, मतलब यहाँ पर दुर्योधन के लिए बताया गया है कि वो दुर्योधन आशंकित होता हुआ भी, जिव्य जिहिम कुटिल है यानी आशंकित होता हुआ भी कुटिल वह दुर्योधन भवत जिगीषया आपको जीतने की इच्छा से गुण संपदा दया उदारता आदि गुणों की संपत्ति से शुभ्रम स्वच्छ यश है, यश अर्थात कीर्ति, स्वच्छ कीर्ति को तनोति अर्थात फैला रहा है। अनार्य संगमात अर्थात दुर्जनों की संगति से महात्मा भी समम महात्माओं के साथ सज्जनों के साथ विरोधो अपि विरोध भी वरम अर्थात श्रेष्ठ होता है। श्लोक देखेंगे। तथापि जिव्य जिहि तथापि जिहि स भवत जिगीषया तो भी कुटिल वह आपको जीतने की इच्छा से तनोति शुभ्रम गुण संपदा यश, अपने गुण रूपी संपदा यश को और चारों तरफ़ स्वच्छ गुण रूपी संपदा को चारों तरफ़ फैला रहा है। समुन्नयन भूतिम अनार्य संगमाद, दुर्जनों की संगति से ऐश्वर्य को बढ़ाने वाले वरम विरोधो अपि समम महात्मा जो विरोध होता है, सज्जनों के साथ विरोध होता है, वो दुर्जनों की संगति की अपेक्षा अधिक अच्छा है। इसका संस्कृत व्याख्या देखेंगे। तथापि अन्वय से ही लेंगे। तथापि अर्थात आशंकितो अपि लिख लीजिए आप। तथापि आशंकितो अपि जिहिम कुटिलः स दुर्योधनः भवत भवज्जिगीषया भवतः युधिष्ठिरस्य जय कामनया गुण संपदा गुण वैभवेन शुभ्रम निर्मलम यशः कीर्तिं तनोति विस्तारयति। भूतिं समृद्धिं समुन्नयन प्रवर्धयन महात्मभि सज्जनै समम सह विरोधः अपि विद्वेषो अपि अनार्य संगमात् दुर्जन संगमात् वरम उचिततरम। यहाँ पे भूति समुन्नयन पदार्थ विशेषण के द्वारा विरोध का हेतुत्व कथन होने से काव्य लिंग अलंकार है, परंतु मुख्यतः अर्थांतरन्यास अलंकार की है, क्योंकि जो नीचे की लाइन है वो यहाँ पर नीचे की लाइन में अर्थांतरन्यास अलंकार है। भवत भवत जिगीषया अर्थात भवंतम जेतुम इच्छया भवत जिगीषा तया। गुण संपदा गुणानाम संपत है षष्ठी तत्पुरुष तत्पुरुष समास है, तया करणे तृतीय विभक्ति है। समुन्नयन सम प्लस उत प्लस नी शत विरोध है वी उपसर्ग पूर्वक रुद्ध धातु में घन प्रत्यय। भूतिम शब्द में भू प्लस इक्तिन प्रत्यय है और द्वितीय एक वचन है। अनार्य संगमात न आर्या अनार्या तेषाम संगम है तस्मात्। वरम में वर्णम वरह वर्ण धातु अप प्रत्यय है। अगला श्लोक देखिए। कृतारि षड वर्ग जयेन मानवी मानवीम अगम्य रूपाम पदवीं प्राप्त सुना विभज्य नक्तम दिवम दिवमह तंद्रिणाना तंद्रिणाम तंद्रिणाम वितन्यते तेन नयेन पौरुषम। शब्दार्थ देखो, कृतारि षड वर्ग जयेन, अरि षड वर्ग को जीतने वाले। अरि षड वर्ग कौन है? काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद और मात्सर्य। कृतारि षड वर्ग जयेन मानवीम अगम्य रूपाम पदवीम प्राप प्रापित सुना विभज्य नक्तम दिवम दिवन दिवम तंद्रिणा वितन्यते तेन नयेन पौरुषम। कृत अरिषड वर्ग जैन अर्थात अरिषड वर्ग को जीतने वाले, काम क्रोध आदि छह आंतरिक शक्तियों को जीतने वाले। मानवी यहाँ पे मैं ऊपर चला जाएगा और ए बच जाएगा। मानवीम अर्थात मनु के द्वारा बताई गई। अगम्य रूपा पदवीम प्राप्त सुना, प्रजा पालन की पद्धति को प्राप्त करने की इच्छा वाले। विभज्य अर्थात विभाग करके नक्तम दिवम रात दिन तंद्रिणानाम अर्थात तंद्रिणा अर्थात आलस्य रहित वितन्यते बढ़ाया जा रहा है। तेन उस दुर्योधन के द्वारा, नयन अर्थात नीति के द्वारा, पौरुषम अर्थात पुरुषार्थ को। तो अन्वय से देखो, कृतारि षड वर्ग जयेन काम क्रोध आदि छह आंतरिक शक्तियों को जीतने वाले अगम्य रूपा सामान्य लोगों के द्वारा अप्राप्य रूप वाली, सामान्य लोगों के द्वारा अप्राप्य रूप वाली मानवी मनु के द्वारा बताई गई पदवी प्रजा पालन की पद्धति को प्रपित सुना प्राप्त करने की इच्छा वाले अस्त तंद्रिणा आलस्य रहित तेन उस दुर्योधन के द्वारा नक्तम दिवम रात दिन को विभज्य ठीक विभाग करके नयन नीति के द्वारा पौरुषम पुरुषार्थ को वितन्यते बढ़ाया जा रहा है। अर्थात काम क्रोध आदि जो छह शत्रु हैं, उन आंतरिक शत्रुओं को जीतने वाला साधारण जनों के द्वारा अगम्य मनु प्रतिपादित शासन पद्धति को अपनाने वाला, क्योंकि मनु के द्वारा जो शासन पद्धति है वो साधारण लोगों के द्वारा नहीं पहुँचा जा सकता वहाँ पर। तो इस प्रकार की मनु प्रतिपादित शासन पद्धति को अपनाने की इच्छा वाला और आलस्य रहित वह दुर्योधन रात दिन का ठीक विभाग करके नीति पूर्वक अपने पुरुषार्थ को बढ़ा रहा है।
तो कृतारि षड वर्ग जैन मानवी, अरि षड वर्ग को जीतने वाला मानवीम मनु के द्वारा बताई गई अगम्य रूपा अर्थात सामान्य लोगों के द्वारा पदवीम प्राप्त सुना, प्रजापालन की पद्धति को प्राप्त करने की इच्छा वाले विभज्य नक्तम विभाजित करके, नक्तम दिवम दिन रात को विभाजित करके आलस्य रहित होकर के विंड तन्यते बढ़ाया जा रहा है तेन उस दुर्योधन के द्वारा, नयन नीति के द्वारा पौरुषम यानी पुरुषार्थ को बढ़ाया जा रहा है। यहाँ पर सहेतुक वाक्यार्थ कथन से काव्यलिंग अलंकार है। इसका लक्षण है हेतुर्वाक्य पदार्थत्वे काव्यलिंगम। कृतारि षड वर्ग जैन अर्थात षण्णाम वर्ग है षड वर्ग है, षष्ठी तत्पुरुष अरिणाम षड वर्ग है, तस्य जय कृत अरि षड वर्ग जैन येन बहुव्रीहि समास। मानवीम किसे कहते हैं? मनोनिर्अयम मानवीम ताम मानवीम मनु अण डीप और स्त्रियाम। अगम्य रूपाम नगम्यम अगम्यम नन समास, अगम्य रूपम यस्या सा अगम्य रूपम। पौरुषम पुरुषस्य कर्म पौरुषम पुरुष प्लस अण प्रत्यय। नक्त नक्तन दिवम नक्तम च दिवाच इति नक्तम दिवम द्वंद्व समास। वितन्यते में वि धातु तनु विउपसर्ग पूर्वक तन धातु में लट लकार और कर्म वाच्य है वितन्यते। अगला श्लोक देखें। सखी निव प्रीति युजो अनुजीविन है समान मानान सुहृदस्य बंधुभी स संततम दर्शयते गत स्मय कृताधिपत्यमिव साधु बंधताम। शब्दार्थ देखो, गत स्मय अर्थात अभिमान रहित, गत स्मय अर्थात अभिमान रहित, स वह दुर्योधन, संततम निरंतर, साधु भली प्रकार से, अनुजीवन है सेवकों को, प्रीति युज है स्नेह भरी भरे, सखीन एवं मित्रों के समान, सुहृदय मित्रों को, बंधुवी भाइयों के समान, समान मानान समान सम्मान वाले, बंधुताम बंधुजनों को, कृताधिपत्यम शासन करते हुए के समान, दर्शयते दिखाता है या प्रदर्शित करता है। अपमान रहित वह दुर्योधन सदैव निष्कपट रूप से सेवकों के प्रति स्नेहयुक्त मित्रों जैसा व्यवहार करता है और मित्रों को बंधुजनों जैसा सम्मान देता है और बंधुगणों को शासन करते हुए सा दिखाता है। तो सखी निव सखी निव प्रीति युजो मित्र के समान प्रीति करता है। किससे? अनुजीवन है, यानी सेवकों पर मित्र के समान प्रीति करता है। समान मानान और समान मान को देता है। किससे? सुहृदृश्य मित्र के समान बंधु भी बंधुओं पर समान मान को देता है। स संततम वह दुर्योधन लगातार दर्श्यते अर्थात दिखाता है। गत इसमें अभिमान रहित होकर दिखाता है। कृताधिपत्यमिव शासन करते हुए के समान साधु बंधुताम अपनी जो बंधुता है, अच्छी बंधुता है, वो सब पर दिखाता है। बंधु जनगणों को शासन करते हुए के समान दिखाता है। यहाँ पर सकारण कार्य सिद्ध्यर्थ व्यवहार का वर्णन होने से समुच्चय अलंकार है। गत इसमें गत इसमें यस्य से बहुव्रीहि समास है। संततम अर्थात सम उपसर्ग पूर्वक तन धातु में इक्त प्रत्यय है। इसमें वनेचर का कथन है कि दुर्योधन नीति चातुर्य अपनाते हुए भृत्य, सुहृद तथा बांधवादी से इस तरह का व्यवहार कर रहा है जिससे वे स्वयं को सम्मानित मानने लगते हैं। इससे वे शासन तंत्र के प्रति अधिक निष्ठा रखने लगते हैं तथा कर्तव्य पालन में सदैव जागरूक रहते हैं। दर्शयन्ते धातु में दर्शयन्ते शब्द है, इसमें दृश्य धातु णिच और लट लकार का प्रयोग किया गया है। अनुजीविन शब्द है, अनुजीवंती इति अनुजीविन है, अनु प्लस जीव प्लस ऋणी प्रत्यय है।